नमस्कार, आप देख रहे हैं सेहतमंद नुस्खे। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। वजन बढ़ रहा है, क्या करें? मुझे लग रहा है डाइटिंग करनी शुरू कर देनी चाहिए। ग्रीन टी पीना शुरू कर देती हूँ, खाना तो बिल्कुल कम और कार्ब्स तो बिल्कुल नहीं। क्या आपके मन में भी यही ख्याल आते हैं जब आप बढ़ते वजन को कम करने की सोचते हैं? अगर हाँ, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आपके मन में उठने वाले ये सवाल ही हैं आपकी परेशानी की सबसे बड़ी वजह। बढ़ते वजन को कम करने के लिए हम ना जाने क्या-क्या करते हैं, लेकिन ये वज़न कई बार बढ़ जाता है और कई बार कम तो होता है, लेकिन हमें कमज़ोरी महसूस होने लगती है क्योंकि हम बिना सोचे समझे वेट लूज़ करते हैं। कभी वीडियोस देख के, कभी आर्टिकल पढ़कर हम अपने शरीर पर काम करना शुरू कर देते हैं, बिना अपने शरीर को जाने, बिना उसकी ज़रूरतों को पहचाने और बिना वज़न बढ़ने के कारण को समझे। इसीलिए सेहतमंद नुस्खे में हम आपको देंगे मोटापे से संबंधित आपके सभी सवालों के जवाब। आखिर obesity यानी कि मोटापा होता क्या है, किस कारण से हमारा वजन बढ़ता है, बढ़ते वजन को कम करने के लिए क्या करें, क्या ना करें, क्या खाएं, कितना खाएं और क्या ना खाएं। साथ ही Hakim Suleman Khan साहब का एक घरेलू नुस्खा भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन मोटापा इतना बड़ा टॉपिक है कि सिर्फ एक वीडियो में इसे कवर कर पाना मुश्किल है, इसीलिए हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं मोटापे पर तीन वीडियो, जिस पर हम आपको देंगे मोटापे से संबंधित आपके सभी सवालों के जवाब। और इसी कड़ी में आज सबसे पहले बात होगी myth की। myth तो आप सभी जानते हैं क्या होता है, झूठी बातें, मात्र हमारी कल्पना। ये myth ही हैं जो हमारी सेहत को खराब कर डालते हैं। कभी खाने से जुड़ा कोई myth, कभी पानी से जुड़ा कोई myth. इसीलिए आज सेहतमंद नुस्खे में सबसे पहले हम आपको बताएंगे बढ़ते वजन से जुड़े मिथकों के बारे में, ताकि आप कोई गलती ना करें। साथ ही एक्सपर्ट इस पर क्या कहते हैं वो भी हम आपको जरूर बताएंगे। कम खाने से घटेगा वजन। खाना नहीं खाने से या कम खाने से वजन घटेगा, ये एक मिथक है। खाना नहीं खाने से कमजोरी होने लगती है, आपका इम्यून सिस्टम भी कमजोर होता है। कई बार लोगों को चक्कर आने लगते हैं और अस्पताल तक जाना पड़ता है। ऐसे में वजन कम करने के लिए खाना ना खाने के बजाय आप डाइटिशियन से एडवाइस लें। दूसरा मिथक है पेट की एक्सरसाइज करना। ये एक मिथक है कि पेट की एक्सरसाइज करते हैं तो शरीर का फैट गायब हो जाएगा। हाँ, ये बात ज़रूर है कि पेट पर फैट सबसे ज़्यादा होता है, लेकिन मोटापे के कारण फैट पूरे शरीर में ही आता है। ऐसे में हमें ऐसे एक्सरसाइज करने चाहिए जिससे हमारे पूरे शरीर की एक्टिविटी हो और फैट बर्न हो। मीठा बिल्कुल ना खाना। ये एक बड़ा मिथक है कि मीठा ना खाने से वजन घट जाएगा।
ये ज़रूर है कि चीनी का सेवन अधिक करने से हमारी जो कैलोरी होती है वो बढ़ जाती है, जिससे वजन भी बढ़ता है। मीठा खाने का मन है तो आप चीनी की जगह गुड़ खा सकते हैं, शहद भी खाई जा सकती है, इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा। कार्ब्स को अपनी डाइट में बिल्कुल भी शामिल ना करना। आपको हेल्दी रहने और वजन कम करने के लिए एक संतुलित आहार का सेवन करना जरूरी होता है, जिसमें कार्ब्स, विटामिन, फैट और प्रोटीन शामिल होते हैं। अगर आप पूरी तरह से कार्ब्स अपनी डाइट से हटा देंगे तो इससे आपको काफी थकान महसूस होगी, इसीलिए आपकी डाइट का 40% भाग कार्ब्स होना चाहिए। एक्सरसाइज के नाम पर केवल कार्डियो करना। हम ये सोचते हैं कि अगर हम काफ़ी घंटों तक मेहनत करेंगे, कार्डियो करते रहेंगे तो वजन जल्दी से कम होगा, लेकिन इस प्रयास की मदद से आपको कोई भी लाभ नहीं मिलने वाला। इससे आपका शरीर का मेटाबॉलिज्म और अधिक कम हो जाएगा, वजन अधिक कम होने के बजाय और धीरे कम होना शुरू हो जाएगा। इसीलिए रोजाना वर्कआउट करें, लेकिन अपने शरीर पर अधिक प्रेशर ना डालें। रोजाना एक घंटा एक्सरसाइज करना भी आपके लिए काफी है। इसके साथ ही बहुत से लोगों का ये भी मानना है कि केवल फल खाने से भी वजन कम होता है। कुछ लोग केवल फलों की डाइट पर निर्भर रहकर वजन कम करना चाहते हैं। फल बहुत हेल्दी होते हैं, लेकिन ये आपके शरीर को पर्याप्त पोषण प्रदान नहीं कर सकते। आपके शरीर को इनके अलावा भी प्रोटीन और फैट की जरूरत होती है, इसीलिए आपको एक संतुलित मील का सेवन करना चाहिए। आपको अपनी डाइट में कार्ब्स, विटामिन, फैट आदि चीजें शामिल करनी चाहिए ताकि एक संपूर्ण आहार आपको मिले। केवल हर्बल ड्रिंक्स या ग्रीन टी पीना। बहुत से लोगों का ये मानना होता है कि अगर वो हर्बल ड्रिंक्स यानी कि ग्रीन टी पियेंगे या फिर नींबू पानी का अधिक सेवन करेंगे तो उनका वजन कम हो जाएगा, लेकिन ऐसा कोई भी खाद्य पदार्थ नहीं है कि अगर आप केवल उसका ही सेवन करेंगे तो आपका वजन कम हो जाएगा। ग्रीन टी और हर्बल ड्रिंक्स के कारण आपका शरीर डिटॉक्स जरूर होता है, लेकिन ये आपका वजन कम नहीं करते। अगर आप प्रॉपर डाइट फॉलो नहीं कर रहे हैं तो ये ग्रीन टी और हर्बल ड्रिंक्स आपका वजन कम नहीं कर सकते।
आज हम बात करेंगे obesity को लेकर। लोगों के मन में कुछ myths हैं obesity को लेकर, जैसे कि अगर हम अपना खाना छोड़ देंगे तो हमारा वज़न कम हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर हम अपना खाना छोड़ देंगे तो शरीर में कमज़ोरी आ जाएगी, आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स आ जाएंगे। अक्सर ये भी होता है चक्कर खा के हम गिर सकते हैं। तो अगर हमें अपना वज़न कम करना है तो हमें प्रॉपर कंसल्टेशन की रिक्वायरमेंट है। लोग समझते हैं अगर हम अपने पेट की एक्सरसाइज करेंगे तो हमारा वज़न कम हो जाएगा, जबकि बिल्कुल ऐसा नहीं है। सिर्फ पेट की एक्सरसाइज करने से पेट का वज़न कम होगा, जबकि फ़ैट पूरी बॉडी पे होता है। तो हमें ज़रूरत है पूरी बॉडी का फ़ैट कम करने की, जिससे हमारा वज़न कम होगा। मीठे को लेकर भी लोगों में एक बहुत बड़ा myth है। लोग ये सोचते हैं अगर हम मीठा बंद कर देंगे तो हमारा वज़न कम हो जाएगा, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर हम मीठा बिल्कुल बंद कर देंगे तो हमारी बॉडी का शुगर लेवल डाउन हो जाएगा, जिससे शरीर में कमज़ोरी भी आ सकती है। और लोग ये मानते हैं कि हम कोई हर्बल ड्रिंक ले लें, ग्रीन टी ले लें, उनसे हमारा वज़न कम हो जाएगा, ये बात भी बिल्कुल गलत है। अगर हम सही मायनों में अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो हमें प्रॉपर डाइट लेनी पड़ेगी, प्रॉपर एक्सरसाइज करनी पड़ेगी।
अगर आप वजन कम करने की सोच रहे हैं तो बिना सोचे समझे कोई कदम ना उठाएं। अपने शरीर को पहले जानने की कोशिश करें, बढ़ते वजन के कारणों को पहचानें। आने वाले दिनों में हम मोटापे से जुड़े आपके सभी सवालों के जवाब देंगे, साथ ही शेयर करेंगे Hakim Suleman Khan साहब का एक घरेलू नुस्खा भी। इसी कड़ी में आज जानिए बढ़ते वजन को कम करने का एक कारगर घरेलू नुस्खा जो बता रहे हैं Hakim Suleman Khan साहब।
हमें एक तो चहलकदमी करनी चाहिए, यानी वॉक करनी ज़रूरी है। पूरे दिन में एक घंटा, चाहे सुबह शाम आधा आधा घंटा करें या पंद्रह पंद्रह मिनट करके चार बार कर लें, ये इजी है। अगर आपका शरीर ठीक है तो चलना ज़रूर चाहिए। दूसरा, इससे वज़न कम होता है पैदल चलने से भी, हमारी चर्बी जलती है और मोटापा और बुढ़ापा एक सी चीज़ें हैं। इसके कम करने के लिए एक आता है jeera ka sirka. jeera ka sirka दो दो चम्मच पिया करें, गर्म पानी इसके बाद पिया करें। आप देखें कि कितनी तेज़ी से आपका वेट भी लॉस होना चाहिए और पेट भी अच्छा रहना चाहिए। ये jeera ka sirka दो तीन चम्मच दिन में दो बार आप पी सकते हैं, खाने से पहले भी खाने के बाद भी। और डाइट कंट्रोल भी करें ज़रूर, मतलब अगर आप चार रोटी खाते हैं तो दो रोटी खाइए और अपना खूब ख्याल रखिए। ये चर्बी को भी जलाता है, कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है और पेट का भी एसिडिटी, कब्ज़, ऐसी चीज़ों को भी आसानी से अच्छा करने की ताकत भगवान ने इसमें रखी।
इस नुस्खे में आपको करना बस यही है कि जीरे के सिरके का सेवन करना है दो चम्मच, उसके बाद गर्म पानी का सेवन करना है। आज इस वीडियो में बात हुई बढ़ते वजन से जुड़े myth के बारे में। आने वाले दिनों में हम जानेंगे कि मोटापा क्या होता है, किस कारण से हमारा वजन बढ़ता है, एक प्रॉपर डाइट चार्ट क्या है जो हमें फॉलो करना चाहिए, इसी के साथ किस तरह की एक्सरसाइज है जो हमें करनी चाहिए और Hakim Suleman Khan साहब का एक घरेलू नुस्खा भी हम आपके साथ शेयर ज़रूर करेंगे। इसी के साथ अगर आपके कोई सवाल है बढ़ते वजन से संबंधित तो आप कमेंट कर हमसे पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आने वाले दिनों में उन सभी सवालों के जवाब आपको दे ताकि आपका वजन कम हो सके। इसी के साथ खुश रहे, तंदुरुस्त रहे और हाँ, मिथकों से कोसों दूर रहें। नमस्कार।